बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? मैं हूं साइमा अवैस और आप देख रहे हैं मेरा channel variety of taste. Taste में वैरायटी, तो जैसे मैं लेके आती हूँ अपने टेस्ट में वैरायटी, आप भी लेके आया करें अपने टेस्ट में वैरायटी, अपने टेस्ट में वेरिएशन लेके आया करें, अपने टेस्ट को किया करें चेंज। तो आज मैं बना रही हूँ paratha roll. बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको बनाना सिखाऊंगी paratha roll. तो आइए चलते हैं, मिलके बनाते हैं paratha roll. Paratha roll बनाने के लिए सबसे पहले मैंने थ्री हंड्रेड ग्राम जो है वो चिकन लिया है बोनलेस। इसमें मैंने वन teaspoon ginger garlic paste डाला है, हाफ़ टी स्पून पीसी हुई लाल मिर्चें डाली हैं या लाल मिर्च का पाउडर, हाफ़ टी स्पून मैंने इसमें धनिया पाउडर डाला है। आ, इसके बाद जो है वो वन फोर्थ टी स्पून जो है वो मैंने इसमें गरम मसाला डाला है, पिसा हुआ गरम मसाला। इसके बाद जो है वन फोर्थ टी स्पून ही मैंने इसमें ज़ीरा पाउडर डाला है और इसके बाद वन फोर्थ टी स्पून मैंने इसमें डाला है सॉल्ट। इन सारी चीज़ों को डालने के बाद अब जो है वो हाफ़ टेबल स्पून मैंने इसमें सफ़ेद सिरका डाला है और फाइनली जो है वो मैं इसमें दही डालूँगी। ये मैंने one and half tablespoon जो है वो दही लिया है। इसको मैंने पहले अच्छे तरीके से फेंट लिया था। इसके बाद जो है वो मैं इसको अच्छे से मिक्स करूँगी। मिक्स करने के बाद जो है वो मैं इसको 25 टू 30 मिनट के लिए जो है वो रेस्ट दूँगी। तो आइए रेसिपी के दूसरे स्टेप की तरफ चलते हैं। अब हम जो है वो वाइट सॉस तैयार करते हैं। इसके लिए मैंने हाफ़ कप मेयोनीज़ ली है और उसमें मैंने वन टेबल स्पून जो है ना ये डाला है तिल का पेस्ट। तिल को आप जो है वो ग्राइंड कर लें, बहुत ज़्यादा बारीक ना करें। इसके बाद वन बाय फोर टी स्पून मैंने इसमें काली मिर्चें डाली हैं, black pepper. One by four teaspoon मैंने इसमें लहसुन पाउडर डाला है। अगर आपके पास नहीं है तो आप जो है वो लहसुन पेस्ट डाल लें। इसके बाद थोड़ा सा सिरका डाल लें और अच्छे से इसको कर लें मिक्स और ये हमारे पास वाइट सॉस तैयार होगी। अब हम जो है वो रेड सॉस तैयार करेंगे। मैंने टमाटो केचप में डाली है कुटी हुई लाल मिर्चें हाफ़ टी स्पून और लहसुन पाउडर डाला है one by four teaspoon. One by four teaspoon जो है वो मैंने इसमें डाला है oregano leaves. One by four teaspoon ही सिरका डाला है और इन सारी चीज़ों को कर लेंगे अब अच्छे से मिक्स। अगर लहसुन पाउडर नहीं है तो लहसुन का पेस्ट शामिल करें। ये देखें यहाँ पे हमारी रेड सॉस भी रेडी हो गई। अब जो है वो हम सैलड के लिए वेजिटेबल्स ले रहे हैं। ये देखें यहाँ पे मैंने लिया है प्याज लिया है, खीरा लिया है, गाजरें ली हैं, बंद गोभी ली है और शिमला मिर्च ली है और इनकी कट जो है वो मैंने सेम रखा है। अब जो है वो हम इसको करेंगे अच्छे से मिक्स। देखिए मेरी बात सुने, अगर आप मेरे चैनल पे फ़र्स्ट टाइम आए हैं या मेरी वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं तो आप इसको लाइक करें, सबसे अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने रिलेटिव्स के साथ शेयर भी कर दें और सब्सक्राइब तो लाजमी करें। आपका ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, बस टू से थ्री सेकेंड ही लगेंगे सब्सक्राइब करने में। सारे वेजिटेबल्स को मैंने जो है वो डाल लिया एक बाउल में। अब जो है वो टू टेबल स्पून मैं इसमें सिरका ऐड करूँगी। सिरका ऐड करने के बाद जो है वो अच्छे से इसको करें मिक्स। और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा इसमें सॉल्ट भी ऐड किया था, दो से तीन चुटकी आप कह लें। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये हमारा सैलेड भी रेडी हो गया। चलें अब जो है वो हम अपना चिकन रेडी करते हैं। एक कढ़ाई में चिकन डालें जो कि हमने मैरिनेट करके रखा हुआ था थर्टी मिनट पहले। इसको जो है वो हम फ्राई करेंगे मीडियम टू लो आंच पे। जब इसका कलर चेंज हो जाए तो इसके ऊपर ढक्कन रख के हम आठ से दस मिनट के लिए जो है वो इसके अपने ही पानी में इसको गलाएंगे। ये देखिए आठ से दस मिनट हो गए हैं। दही सॉरी चिकन का पानी जो है वो मुकम्मल तौर पे खुश्क हो चुका है और चिकन अपने ही पानी में जो है वो गल चुका है। तो आइए अब जो है वो हम पराठा तैयार करते हैं। ये मैंने वही आटा लिया है जो कि आप घर में जिससे रोटी बनाते हैं। कोई इसमें अदर एक्स्ट्रा चीज़ जो है वो मैंने शामिल नहीं की, सिर्फ आपकी आसानी के लिए, क्योंकि आटा तो हर घर में अवेलेबल होता है। अब जो है वो हम इसकी रोटी बना लेंगे इस तरह से। बहुत ज़्यादा बड़ी रोटी नहीं बनानी। तवा मैंने पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था। तो अब जो है वो हम अपनी रोटी को इसके ऊपर डालते हैं। जैसे ही रोटी एक साइड से पक जाए तो फिर जो है वो हम इसकी करेंगे साइड चेंज इस तरह से। और इसकी दोनों साइडों पे घी लगा के इसको हम अच्छे से इसका जो है वो पराठा रेडी कर लेंगे, जैसे नॉर्मली हम लोग पराठा बनाते हैं। अगर आपके पास ये वाला आटा नहीं है तो आप जो है वो मैदे के साथ भी रोटी बना सकते हैं। अब जो है ये मैंने बटर पेपर लिया है, इसके ऊपर अपना पराठा रखेंगे। paratha roll की अब हम असेंबलिंग कर रहे हैं। सबसे पहले इसके ऊपर जो है वो अपनी रेड सॉस लगाएंगे। ब्रश के साथ अच्छे तरीके से इसको लगाएं। इसके बाद अपना चिकन मैरिनेट किया हुआ, फ्राई किया हुआ वो लगाएंगे।
चिकन लगाने के बाद जो है वो मैं इसके ऊपर जो है वो सैलड लगाऊंगी। अच्छे तरीके से सैलड लगाएं और इसके बाद जो है ना इसके ऊपर जो है वो हम अपनी रेड सॉस लगाएंगे, सॉरी वाइट सॉस लगाएंगे। वाइट सॉस लगाने के बाद अब जो है वो हम इसको करेंगे रोल। दोनों साइडों से अच्छे तरीके से रोल करेंगे और फिर फाइनली जो है वो बटर पेपर जो है वो इसके ऊपर रैप कर देंगे इस तरीके से। ये देखिए हमारा paratha roll जो है वो रेडी हो गया है। अब हम करेंगे इसको प्रेजेंट। मैं हमेशा कहती होती हूँ कि वे ऑफ प्रेजेंटेशन पे फोकस किया करें। आपका प्रेजेंटेशन वे जो है वो अच्छा होना चाहिए, आ, क्योंकि खाने को खाना बाद में होता है, खाने को देखना पहले होता है। जितना ज़्यादा प्रेजेंटेशन वे आपका अच्छा होगा उतना ही ज़्यादा आपका खाना जो है वो खाने वाले को अट्रैक्ट करेगा। मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। खुश रहें, अल्लाह की रहमतों के साए में रहें। मुझे दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।